तो गाइस सामने माउंटेन नज़र आने लगी हैं, ये सामने बहुत धुंधली है, मतलब कि पॉल्यूशन ज़्यादा हो गया जिस वजह से पूरे धुंध धुंध नज़र आ रही है, लेकिन ये सामने बड़े बड़े पहाड़ नज़र आ रहे हैं। और ये सामने है बुतवल, जो प्लेन का आखिरी सिटी है। इसके बाद फिर हिल शुरू हो जाएंगे। बुतवल तक प्लेन है और उसके बाद हाँ पूरे हिल्स शुरू हो जाती हैं। लास्ट टाइम दो हज़ार अठारह में जब मैं आया था तो हमने स्टे बुतवल में किया था। लखनऊ से चल के हमने बुतवल में स्टे किया था और बुतवल में हम रात को पहुँचे थे, मतलब कि नौ दस बजे पहुँचे थे रात को। और क्योंकि हम लेट भी चले थे, <clears throat> दस ग्यारह बजे I think चले थे हम वहाँ से, लखनऊ से। अगर लेट चलेंगे तो भैया लेट पहुँचेंगे हर जगह। तो इस बार हम, मैं तो निकल पड़ा था सवा पाँच बजे निकल पड़ा था, और जो जर्नी हमने शुरू करी सुबह छः बजे से शुरू करी थी। ये देखिए बुतवल का इलाका है ये पूरा बुतवल, यहीं गए हमने पता नहीं कहाँ स्टे लिया था। हिल्स का रास्ता शुरू हो गया है और हम प्लेन को छोड़ दिया, बुतवल पीछे रह गया है और ये पूरा हिल एरिया शुरू हो गया है। यहाँ से अब हम माउंटेन क्लाइंब करेंगे अपनी बाइक के साथ। और पोखरा में आज हमारा स्टे है, बहुत ही ब्यूटीफुल है यार पोखरा। और फेवा लेक है वहाँ पे, जैसे हमारा नैनीताल में नैनी लेक है उसी तरह पोखरा में फेवा लेक है। बहुत बड़ी लेक है, बहुत ही मतलब कि बोटिंग वोटिंग करने में और वैसे भी, और ऊपर से आप जो पैरासेलिंग करते हैं तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आती है फेवा लेक। तो वहीं कहीं आसपास हम स्टे लेंगे, फेवा लेक के आसपास। अरे यार पिछली बार भी यही हाल था, अठारह में भी यही हाल था और बाईस में भी यही हाल है। चार साल में कोई सुधार नहीं है यार। रिवर साथ साथ बह रही है और बहुत ही खूबसूरत है यार। आगे रास्ता भी बहुत खूबसूरत है और यहाँ से थोड़ा रोड कंडीशन भी ठीक हो गई है, मगर इतनी ख़ास नहीं है भाई। जो नेपाली सरकार बनाएगी वही बनेगा। और गर्मी ने तो वाट लगा रखी है, हिल्स की गर्मी तो और भी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। एक दो घंटे बाद मौसम ठीक हो जाएगा। और ये देख लीजिए पहाड़ नेपाल के, कितने बड़े बड़े पहाड़ हैं यार। ये देखो सामने बहुत ही मस्त पहाड़ हैं, बड़े बड़े पहाड़। ऐसा चले कैसे चलेगा ये देखो।
ये तो मेरे पैनियर को हिला देंगे। टेस्टिंग भी हो जाएगी आज पैनियर्स की कि मुक्तिनाथ जा सकते हैं कि नहीं जा सकते। भाई साहब बहुत ही गंदा रास्ता है अभी तक तो। जो हिल्स पे हमने जैसे क्लाइंब करना शुरू करा है और ये देखिए रास्ता इतना गंदा है, धूल ही धूल धूल ही, आगे बस चल रही हो तो बुरा हाल हो जाए। अभी दो बसों को क्रॉस करा है और बुरी हालत हो गई है, बसों ने तो हालत ख़राब कर दी थी। ये देख लो, ये ट्रक आ गया है और हम रुक गए हैं। भाई कैसे निकालेगा, निकाल दो, मर गया यार, बाप रे, पीछे करने में ही हालत ख़राब होगी। रुक जा यार, बाप रे, हो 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 हो, ये हालत देख लो, हाँ, पसीने से तर हो चुके हैं। रोड कंडीशन वर्स्ट, कभी कभी बीच में टूटा हुआ रोड मिल रहा है, कभी सीधा मिल रहा है, बस इसी तरह चल रहा है। ये देखिए बीच में पैचेस, ये बहुत ही बेकार रोड है यार पहाड़ों की, नेपाल की। India is the best, India की रोड्स तो बहुत माशाअल्लाह है यार, वो भी पहाड़ों की। और ये चार साल से यही हाल है इसका। अमर भाई तो अपनी ऑफ रोड बाइक लेके आए हैं, उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक्सपल्स इस रूट के लिए तो बेस्ट है एक्सपल्स। तो यहाँ एक लंच ब्रेक लिया है। ओहो हो हो, लाल होगी हमारी, लाल सूजी है भाई साहब, हमारी सूजी है।
तो करते हैं अभी लंच और थोड़ा रेस्ट करके फिर निकलेंगे। तो गाइस तीन बज के दो मिनट हो गए हैं और हमने लिया है अपना लंच ब्रेक। और सामने जो व्यू, लंच ब्रेक है हमारा।
ये लंच ब्रेक नहीं है सर। नहीं, ये दिखा दो कौन सा ब्रेक है।
<laughs> नहीं नहीं लंच ब्रेक है नहीं।
नहीं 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 सर, चीटिंग हो रही है।
<laughs> और ये देखिए व्यू, देखिए कितना बढ़िया व्यू पॉइंट पे हमने ब्रेक लिया है। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत है। और यहाँ से आए थे हम सामने से,
और ये प्लेस का नाम है केराबाड़ी।
केराबाड़ी। ओके, केराबाड़ी में रुके हैं अभी हम और अभी कुछ खा पी के फिर निकलेंगे। और एक सौ अड़तीस किलोमीटर का डिस्टेंस अभी हमारा है वो कवर करने के लिए, और फोर एंड हाफ आवर की जर्नी है। बाकी देखते हैं कितनी लगती है। गूगल भाई तो इतना बता रहे हैं। <laughs>
रोड ऐसी है ना सर, रोड ऐसी है।
हाँ हाँ, तो अभी खाते पीते हैं। तो अभी हम थे रोजीना रेस्टोरेंट जोरदार, तो यहाँ पे कुछ खा पी के हम निकल रहे हैं। वन आवर हो गया यहाँ पे। ओहो, बैठा नहीं जा रहा, ये हालत है रोड की। शुरुआत ऐसी है तो अंजाम कैसा होगा हमारा। मस्टांग वाला रोड तो और भी सोने पे सुहागा बता रहे हैं। और हैवी बाइक है, मेरी बाइक भी हैवी है और हमारे दोनों भाइयों की हल्की बाइक है, मेरी हैवी बाइक है, साथ में पैनियर लगे हुए हैं। ये देख लो भाई पोखरा की रोड। तो फोर एंड हाफ आवर की राइड और बची है अगर हम नॉन स्टॉप चलते हैं तो। अगर ब्रेक ले लिया तो भाई सोच लो, एक ब्रेक हमारा वन आवर का होता ही है। अभी पूरे वन आवर में हमने पूरा वन आवर हमने स्पेंड किया है यहाँ पे, लेकिन बहुत ही ठंडी ठंडी हवा आ रही थी और व्यू सामने का इतना बढ़िया था, उठने का मन ही नहीं कर रहा था। चलो चलते हैं पोखरा। जब मैं दो हज़ार अठारह में आया था तो ये आयरन ब्रिज है जिस पे हमने बहुत ही बढ़िया वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी करी थी। यही है वो ब्रिज। तो आज फिर हम उसी ब्रिज पे आ गए हैं। तो यहाँ पे करते हैं फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोबारा वंस अगेन।
तो गाइस ये एक आयरन ब्रिज को हम क्रॉस कर रहे हैं और ये रिवर देख रहे हैं, ये मुक्तिनाथ से रिवर आ रही है और एक शॉर्टकट रास्ता सीधा मुक्तिनाथ को जो जाता है अगर हमें पोखरा नहीं जाना हो, लेकिन हमें परमिट बनाना है तो इसलिए पोखरा जाना पड़ेगा। वापसी में शायद हम वो उस रूट दूसरे रूट से आएंगे। और अठारह में हमने यहाँ पे काफ़ी बढ़िया वीडियोग्राफी की थी, फ़ोटोग्राफी करी थी इसी ब्रिज पे, तो मैं वो डालूँगा इसमें अठारह की भी क्लिपिंग। और ये हमारी डोमी खड़ी है और ये रिवर है और ये सामने देखो रिवर जा रही है, ब्यूटीफुल। ये पहाड़
बुटवल जा रहा है।
Butwal, oh very good very good.
हाँ
हम लखनऊ से आ रहा अभी।
दाइ दर्शन के छ?
लखनऊ से कितने? तीन तीन लोग।
छ नि ये मतलब पेट्रोल पंप आती है।
मुस्ताङ का यात्रा बढ़िया है,
<laughs>
अब सब ठिक हो राजन दाइ?
बढ़िया।
चलो बढ़िया, ओके
बढ़िया। ठीक है ठीक है,
okay bye,
okay दाइ, okay दाइ। Have a safe drive दाइ।
thank you.
अब सेङ लागि सेङजा सेङजा।
<laughs> तो गाइस हमने ब्रेक लिया था। ये है काली नदी और सामने है सेतु नदी, और दो नदियों का यहाँ पे संगम होता है। जो काली नदी है ये मस्टांग से आ रही है और ये देवी नदी भी कहा जाती है, भगवान की नदी। और सेतु जो रिवर है उसको ख़तरनाक कहा जाता है क्योंकि काफ़ी लहरें आती है उसमें, काफ़ी डिस्टर्ब करती है। तो अभी पचानवे किलोमीटर का डिस्टेंस और कवर करना है हमने और पेट्रोल भरवाना अभी भाई। भाई लोग पेट्रोल दो पॉइंट रह गए, तो
भाई लोग ये बताओ, वो रूम मतलब हॉस्टल में उसमें बंक बेड में रहना है कमरा ले लें?
कमरा ले लेते हैं, तीनों रुकेंगे। हाँ
वो आप पोखरा में लेक साइड पे जाओ
लेक साइड पे ना, हाँ हाँ लेक साइड पे देख ले कोई।
है, वो लेक साइड में ना वो आपको रेट भी वो आपके लेवल में आएगा, अच्छा रू अच्छा फैसिलिटी है उधर।
अभी कितने घंटे का रास्ता? अभी
अभी बाइक में आपको तीन घंटा लगेगा
तीन घंटा लगे।
यहाँ से, पंचासी फाइव किलोमीटर एटी फाइव किलोमीटर है, पर रोड अच्छा है।
रोड अच्छा है?
ये अभी तीस किलोमीटर तक रोड थोड़ा सा खराब है, उसके बाद अच्छा है।
अच्छा
वो आपका साठ किलोमीटर सिक्सटी सिक्स सिक्सटी किलोमीटर अच्छा है।
फिर तो एक घंटे में पहुंचा देंगे। <laughs> साठ।
आप लोग आराम से दो साढ़े दो घंटा में पहुंच जाएंगे वहाँ।
चल बढ़िया ज्योति भाई, ज्योति भाई बढ़िया।
ब्लॉग में आएंगे, ब्लॉग में आएंगे,
आएगा आएगा। <laughs> नहीं अभी नहीं, अभी जब तक टाइम मिलेगा तभी करूँगा।
एडिट करके कल रखेंगे। Okay, safe ride.
Thank you
आपसे मिलकर खुशी लगा।
<laughs> thank you. चले तो अभी हज़ार नेपाली रुपीस का हमने पेट्रोल डलवा दिया और वहाँ से चल पड़े हैं और पचासी किलोमीटर का डिस्टेंस और अभी हमने कवर करना है। हार्डली थ्री आवर में हम पहुँच जाएंगे पोखरा। अभी समय हुआ है छः बज चुके हैं पूरे, छः तीन नौ, तो लगभग नौ बजे हम पहुंच जाएंगे पोखरा। लास्ट टाइम हम थर्ड डे पहुंचे थे पोखरा दिल्ली से दो हज़ार अठारह में, और इस बार हम सेकंड डे पहुंच रहे हैं पोखरा। और लास्ट टाइम हम आठ बजे रात को पहुंचे थे और इस बार नौ बजे पहुंच जाएंगे, लेकिन दो दिन में हमने कवर कर देना है। हो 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 बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू है यार। वो सामने जाना हमने उस रास्ते पे, उस माउंटेन के साथ साथ, मज़ा आ गया देख के। रास्ता तो ऐसे ही मिल रहा है, कभी टूटा फूटा कभी ठीक ठाक, लेकिन स्टार्टिंग से बेटर है। वहाँ तो धूल मिट्टी ने तूफान मचा दिया था यार, अगर बारिश हो जाती तो सुबहान अल्लाह हो जाता फिर तो। यहाँ मोस्टली ज़्यादातर रोड साफ़ तो है, साफ़ सुथरा और बना हुआ है प्रॉपर। ये देखो जहाँ से चले थे वैसे ही पहाड़ है सेम, कुछ चेंज नहीं आया भाई साहब। व्यू पॉइंट है ये तो कोई, ये देखो वाओ तो एंड do पता नहीं क्या नाम। सात बज के दस मिनट हो चुके हैं। टीम रेस्टोरेंट बॉर लॉज सेंगा। ओ ये पार्टी। तो गाइस नौ बज चुके हैं और हम पहुंच गए हैं पोखरा में। और सुबह चले थे पाँच बजे और अब बज गए नौ, यानी कि सेवनटीन आवर्स की राइड आज हुई है हमारी, सत्रह घंटे।
लखनऊ से पोखरा इन वन डे। दो हज़ार अठारह में जब मैं आया था तो दो दिन में हमने लखनऊ से पोखरा किया था, और इस बार मैंने एक दिन में ही लखनऊ से पोखरा कर दिया, लेकिन शरीर के टुकड़े टुकड़े हो गए हैं, टोटे टोटे हो गए हैं। सत्रह घंटे यार मायने रखता है। तो अब चलते हैं सीधा होटल और वहाँ जाके करेंगे रेस्ट। दिखा दूंगा आपको होटल कौन सा होटल लिया है, और हमने लिया है लेक साइड व्यू का। अब जाके ही पता चलेगा। तो चलते हैं सीधा होटल। तो गाइस रात को हम <laughs> नौ बजे पहुँचे थे और थके हुए थे, तो ज़्यादा मैं ब्लॉग बना नहीं पाया रात का, तो मैं सो गया था। तो हम रुके हुए हैं पायला हॉस्टल में। तो ये हमारे राइडर भाई हैं, अपने बारे में बताएंगे पहले।
Hello. Okay. Hello, guys. I'm Astitva, rider from Nepal and a proud uh, operator of Nepal by Bike. It's for the bikers from Nepalese bikers. Whatever we do is like uh, whenever a rider is in Nepal, Nepalese border, especially Indians, they can directly call us for any support. We do that. And uh, अब सर आए हुए हैं, ये एक्सपीरियंस करेंगे, उसके बाद बताएंगे शायद आप लोगों को। Thank you so much.
तो भाई अगर आप कोई भी आएँ तो मैं इनका नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये पूरा मतलब कि टूर ऑर्गेनाइज़ कराते हैं अपने बाइक के, और आपको कोई भी वैसे हेल्प चाहिए हो, रूम चाहिए हो, हॉस्टल चाहिए हो, या कोई भी होटल आपने बुक कराना हो, खाना पीना अच्छी जगह कहाँ खाना हो, तो सारे कुछ आपको हेल्प कराएंगे। कोई भी कहीं भी फंस भी जाओ तब भी भाई आपको हेल्प करा देंगे। तो thank you भाई, आपने कल मज़ा आ गया जो खाना खाया हमने, जो भी किया। तो आज का भी एक्सपीरियंस बढ़िया होगा। और आज हमने परमिट बनवाने हैं lower mustang के, तो भाई कह रहे हैं मैं बनवा दूंगा, तो काफ़ी हेल्प करते हैं।
हाँ जी,
तो अगर आप आएँ तो पहला क्या नाम है इसका, पहला हॉस्टल है, और यहाँ पे आके आप रुक सकते हैं और खाना पीना खा सकते हैं, बहुत ही बेस्ट है।
पाइला हॉस्टल।
तो आज का ब्लॉग हम यहीं बंद करते हैं, काफ़ी लंबा हो गया यार, सत्रह घंटे की राइड भी होगी और बुरा हाल हो गया। तो आपको ये ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, और कोई भी मेरा नया व्यूअर्स है तो please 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 subscribe my channel. तो अंत में दोस्तों, राइड हार्ड राइड सेफ, वंदे मातरम, जय हिंद।